Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade S B. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। R B L bank के ऊपर मैं आपको अपने पिछले वीडियो में एनालिसिस दिया था दोस्तों। हमारे एंट्री के हिसाब से अगर स्टॉक एक सौ पैंसठ से एक सौ बासठ का लेवल ब्रेक कर रहा है तो हम लोगों के जो टारगेट थे एक सौ पैंसठ के ही थे। अगर ये दो लेवल ब्रेक करके होल्ड कर रहा है तो स्टॉक के अंदर एक सौ अस्सी तक के टारगेट जाएंगे। वो जो टारगेट अपने प्रीवियस ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन लेवल्स के ऊपर रहेंगे, ये मैं आपको बताया था। तो अभी तो हमारे टारगेट अचीव हो गए हैं। तो अभी मैं रिलायंस सॉरी अब अभी तो मैं अभी आरबीएल बैंक के ऊपर बात करने के लिए आया हूं, क्योंकि कई लोग पूछ रहे हैं सोहेल भाई स्टॉक के अंदर क्या होने वाला है, क्या हम लोग एग्जिट करें, तो पूछ रहे हैं, तो उसके ऊपर ही मैं बात करूंगा। दोस्तों एक आपको एग्जिट करने के लिए एक लेवल चाहिए, वो लेवल कौन सा होगा मैं आपको अभी बता दूंगा एंड आप उस पर ठहरे रहना। अगर आरबीएल बैंक एक सौ सड़सठ पॉइंट बीस पैसा का लेवल ब्रेक कर रहा है, ब्रेक करते हुए कैंडल नीचे ओपन, कैंडल नीचे क्लोज कर रहा है, तो एग्जिट कर लो। जो भी लॉस नहीं ज़्यादा जाना चाह रहे, प्रॉफिट बुकिंग में बैठना चाह रहे हैं, फ्रेश एंट्री ले रहे हैं, वो लोगों की बात कर रहा हूं मैं। ले चुके हैं, ले रहे नहीं, ले चुके हैं। अगर स्टॉक एक सौ सरसठ के नीचे लेवल क्लोज एंड ओपन कर रहा है तो आप एग्जिट कर लो दोस्तों। अभी आगे एनालिसिस में जाने से पहले ये मेरा व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर है। अगर आपके पोर्टफोलियो में कुछ स्टॉक नेगेटिव है, पॉजिटिव है और आपको समझ में नहीं आ रहा है किसको रखना है किसको निकालना है, तो आप मुझे इस व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। अभी आरबीएल बैंक के अंदर कई पिछले सेशन से स्टॉक के अंदर अप्रिसिएशन यहाँ पे सॉरी यहाँ पे चालू हुआ, फिर स्टॉक के अंदर अप्रिसिएशन यहाँ पे चालू हुआ, सो स्टॉक में डिप्रिसिएशन यहाँ पे चालू हुआ, कंटिन्यूस डिप्रिसिएशन दो महीने तक चला, स्टॉक में फिर डिप्रिसिएशन चालू हुआ, साइडवेज मार्केट जब तक डिप्रिसिएशन चला स्टॉक के अंदर एक साइडवेज मार्केट मोमेंटम बना, उसके बाद स्टॉक यहाँ पे अप्रिसिएट हो गया। इसका मतलब ये है कि स्टॉक के अंदर एक सपोर्ट लेवल बन रहा है एक सौ छप्पन पे, स्टॉक के अंदर और एक सपोर्ट लेवल बन रहा है एक सौ सरसठ पे। स्टॉक अगर यहाँ पे फिर कंटिन्यूस डिप्रिसिएट हो गया तो स्टॉक हमें फिर से एक सौ पैंतीस पे मिलेगा और एक सौ पैंतीस is a real good buying, ये मैं सोच रहा हूँ और मैं आपको बता भी रहा हूँ। पर स्टॉक जब तक एक सौ सरसठ का लेवल ब्रेक नहीं करा एग्जिट मत करो, और एग्जिट नहीं कर रहे हो तो आप एक सौ पचासी के टारगेट से लेके एक सौ अस्सी के बीच में आप कहीं पर भी आरबीएल बैंक के अंदर निकल सकते हैं दोस्तों। ये था मेरा एनालिसिस आरबीएल बैंक पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.